Hello everyone, welcome to our channel guys. यहाँ पर आज हम बात करेंगे Parliament of India Recruitment. ध्यान रखिएगा, Parliament of India Recruitment branch Lok Sabha Secretariat, यानी Lok Sabha सचिवालय के recruitment notification के बारे में। डायरेक्ट recruitment है, फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, permanent जॉब रहेगी। क्लियर है? चलिए इसके बारे में शुरुआत करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया कीजिए। ठीक है, शुरुआत करते हैं आज के इस notification का। तो ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन यहाँ पर पहली जो चीज आपको जानना है वो है application are invited from all eligible non official Indian citizens. ध्यान रखेंगे, non official Indian citizens, retired employee of Lok Sabha and Rajya Sabha Secretariat, central या state government, state legislature secretariat, autonomous bodies, central या state public sector undertaking, Supreme Court of India, High Courts and local bodies for the empanelment of consultant interpreter of regional language on contractual basis in Lok Sabha. ध्यान रखिएगा, पहले आपको यहाँ पे कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे रखा जाएगा, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको permanent किया जाएगा। ठीक है, अब हम आते हैं यहाँ पे Details के बारे में। ध्यान रखिएगा, empanelment of empanelment of consultant interpreter requirement कौन कौन से भाषा की है? आसामी, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकण, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संथाली, सिंधी, उर्दू, तेलुगु, तमिल और संस्कृत। इन सभी भाषाओं के Interpreters की रिक्वायरमेंट है और हर भाषा के पांच पोस्ट रहेंगे। ध्यान रखिएगा, पांच, हर एक रीजनल लैंग्वेज के लिए पांच पोस्ट है। तो टोटल अगर आप देखेंगे तो वन टू आसामी, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, कन्नड़ छह हो गए, तीन नौ, नौ के बाद तीन बारह और तीन पंद्रह, तीन अट्ठारह और तीन इक्कीस। हिंदी को छोड़ दें अगर हम तो इक्कीस भाषाओं के लिए अगर आप यहां देखिएगा तो टोटल 105 interpreter का पोस्ट, टोटल 105 interpreter के पोस्ट के recruitment notification Parliament of India के Lok Sabha Secretariat द्वारा जारी किया गया है। क्लियर रहेगा? अप्लाई कैसे करना है? www.loksabha.nic.in पर। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट हम आते हैं एजुकेशनल qualification पे। रिक्वायरमेंट क्या है? पहला educational qualification master degree in any discipline with any one of the following condition like regional language concerned as recognized in the Constitution of India as a compulsory या elective subject at the matriculation. Class tenth में किसी भी रीजनल लैंग्वेज के साथ आपकी पढ़ाई होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास डिप्लोमा इन रीजनल लैंग्वेज है कंसर्न यूनिवर्सिटी से, तब भी आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। या फिर रीजनल लैंग्वेज में कोई भी मदर टंग के साथ, ध्यान से देखिएगा, एआईसीटी के द्वारा, निलेट के द्वारा, ओ लेवल अगर हम यहाँ पर आपने रीजनल लैंग्वेजेस में कवर अप कर रखा है तो भी आप एलिजिबल हैं। इसके अलावा बैचलर डिग्री है अगर आपके पास और फाइव इयर्स का कम से कम वर्किंग एक्सपीरियंस है ट्रांसलेशन में या इंटरप्रिटेशन वर्क में, तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। age limit ध्यान रखिएगा, मिनिमम age limit 22 रखा गया है, मैक्सिमम age limit यहाँ पे 70 रखा गया है।
एज जो है रिकॉर्ड होगा लास्ट डेट के, यानी एज का क्राइटेरिया कट, कटिंग की अगर हम बात करें, डेट की बात करें, कट ऑफ डेट के बारे में, तो आपका इस फॉर्म के अप्लाई करने के आखिरी डेट को रखा गया है। ओरेशन टेस्ट ध्यान रखिएगा, एलिजिबल कैंडिडेट जितने भी होंगे उन सभी को ओरेशन टेस्ट में या सिमल्टेनियस इंटरप्रिटेशन टेस्ट में शामिल होगा, शामिल होना होगा। ओरेशन टेस्ट में क्या होगा, तो ओरेशन टेस्ट में ध्यान रखिएगा 200 मार्क्स का होगा, जिसमें से तीन मिनट इंग्लिश और तीन मिनट रीजनल लैंग्वेजेस में आपको बिना रुके बोलना है, ठीक है। या तो वहां से सेवन टॉपिक्स इंग्लिश में दिए जाएंगे, उस टॉपिक्स पे सेवन टॉपिक्स आपके लैंग्वेज के होंगे आपके फ्लुएंसी को टेस्ट करने के लिए। क्लियर रहेगा। सिमल्टेनियस इंटरप्रिटेशन टेस्ट आपके हंड्रेड मार्क्स के होंगे, जिसके लिए फाइव मिनट का टाइम दिया जाएगा और फाइव मिनट में coverage, accuracy, style, dictation, continuity of interpretation and voice, pronunciation, accent, ये सारी चीजों को चेक किया जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट आता है डेट और वेन्यू जो होगा टेस्ट का, वो आपको एडमिट कार्ड के माध्यम से सूचित किया जाएगा official website पर। वर्क प्रोफाइल और जॉब डिस्क्रिप्शन ध्यान रखिएगा, वर्क प्रोफाइल का क्या रहेगा आपका, हिंदी से इंग्लिश या फिर इंग्लिश से आपका हिंदी। क्या करना रहेगा, किसी भी कमेटी या सेशन के दौरान, इंटर सेशन, Lok Sabha के सेशन पीरियड के दौरान आपको ट्रांसलेट करके बताना होगा। इसके अलावा translation of birthday wishes of MP, जितने भी वहां के एमपी हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं, उन पार्लियामेंट है, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं, उनके बर्थडे के बारे में ट्रांसलेशन बताना होगा रीजनल लैंग्वेज में, ताकि उसको ओरेट किया जा सके। क्लियर रहेगा। रीजनल फेस्टिवल का ट्वीट्स करना रहेगा। इसके अलावा अगर आप देखेंगे रीजनल लैंग्वेज में तो ट्रांसलेशन बुक टाइटल्स को देना पड़ेगा पार्लियामेंट्री लाइब्रेरी को, प्रेसिडेंट के ज्वाइंट सेशन के स्पीच को, पीएम के स्पीच को आपको रीजनल लैंग्वेज में कन्वर्ट करना रहेगा। वो लेजिस्लेशन की अगर हम बात करें, लाइजन ऑफिसर कॉन्फ्रेंस अगर चल रहा हो तो आप उस दौरान जो भी बातें बोली गई हो कंसर्न चेयरपर्सन के द्वारा, उसको आप रीजनल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके ओरेट करेंगे। क्लियर है। नेक्स्ट आता है रिपोर्टिंग एंड ड्यूटी आवर्स। ध्यान रखिएगा Consultant Interpreters का जो पोस्टिंग होगी सिमल्टेनियस इंटरप्रेटर्स में Lok Sabha Secretariat में होगा और उनको कंसर्न्ड ऑफिसर इंचार्ज के सामने रिपोर्ट करना रहेगा। क्लियर है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो नॉर्मल वर्किंग आवर्स रहेगा, फिर सैटरडे संडे हॉलीडे रहेंगे आपके। इसके अलावा अगर रिक्वायर्ड होगा तो आपको पेड के साथ साथ पैसे पेमेंट करने के साथ साथ आपको वहां पे कॉल किया जाएगा। फी और रिटेनर फी ध्यान रखेंगे, फी कितना मिलेगा रिटेनर फी के बारे में, तो अगर आपका सेशन चल रहा है यानी Lok Sabha का सेशन चल रहा है तो छह हजार रुपए पर डे, ठीक है, छह हजार रुपए per day for the actual number of days of work undertaken. और दूसरा अगर सेशन पीरियड की एंगेजमेंट है, इंटर सेशन पीरियड एंगेजमेंट है, उस दिन भी आपको छह हजार on per day basic actual day of working में आपको दिया जाएगा। इसके अलावा पच्चीस हजार रुपए पर एनम आपके रिटेनर फी के रूप में दिए जाएंगे। इसके साथ साथ ट्रैवल अलाउंसेस, इसके अलावा daily allowances, out station consultant में अगर आपको भेजा जा रहा है तो टीए और डीए भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा।
नेक्स्ट है conveyance allowances to consultant interpreter from NCR, ठीक है। कैपिटल, नेशनल कैपिटल रीजन में अगर आप देखेंगे तो नेशनल कैपिटल के लिए अलग से कन्वीनियंस अलाउंसेस प्रोवाइड किया जाएगा Lok Sabha Secretariat के द्वारा, ठीक है। अदर बेनिफिट्स में अगर हम बात करें तो कन्वीनियंस मिलेगा, कन्वीनियंस के साथ साथ मेडिकल रिइंबर्समेंट, हेल्थ कवरेज, इसके अलावा टीएडीए आपका already, telephone allowance, residential accommodation, इसके बाद हाउस रेंट अलाउंसेस, सारी की सारी पर्क्स आपको यहाँ पे अलग से प्रोवाइड किया जाएगा। ध्यान रखेंगे, leave, no leave of any kind shall be admissible to the empanelled और एंगेज Consultant Interpreters. यहां पर कोई भी लीव प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, सेशन जब तक चल रहा है उसके बीच में कोई भी लीव नहीं दिया जाएगा, क्लियर रखेंगे। ट्रेनिंग की बात करें तो सबसे पहले सेलेक्टेड कैंडिडेट्स को इंपैनलमेंट की और एंगेजमेंट की Consultant Interpreters के रूप में आपको पहले ट्रेनिंग दी जाएगी और ट्रेनिंग के दौरान में अगर ध्यान रखेंगे कोई भी additional fee, TA DA, conveyance allowance के अलावा कुछ भी आपको वहां पर नहीं दिया जाएगा। कंडक्ट रूल्स के बारे में बताया गया है, टर्मिनेशन के बारे में बताया गया है, मैरिटल स्टेटस ध्यान रखिएगा, मैरिटल स्टेटस में यहां पर आपको मेंशन कर दिया गया है कि वाइफ या हस्बैंड साथ में रह रहे हैं तो उस केस में एंगेजमेंट जो है आपका रूल के अकॉर्डिंग ही वैलिड होगा। ओथ ऑफ एलिजियंस ध्यान रखिएगा, यहां पर आपका शपथ ग्रहण कराया जाएगा एलिजियंस का, रेसिडुअरी। अब अब बात आती है अप्लाई करने का, तो पहले चीज आप याद रखेंगे recruitment ब्रांच एप्लीकेशन जो होगा यहां आपको सेंड करना है, एक एप्लीकेशन फॉर्मेट डाउनलोड करना है Lok Sabha के Secretariat website से, और उसके बाद recruitment branch room number 521 Lok Sabha secretariat parliament house, parliament house annexe New Delhi double one double zero zero one पे आपको सेंड करना है इनवेलप में डाल करके। लास्ट डेट जो रहेगा एप्लीकेशन का वो थर्ड ऑफ मार्च रखा गया है, ध्यान रखिएगा। Last date of receipt of application is the third March, clear है। तो आप इस चीज को याद रखेंगे। अभी आपके पास दो दिन का समय है, एनसीआर रीजन वाले डायरेक्टली यहां पर जाकर के ड्रॉप कर सकते हैं, ओके। तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट आता है यहाँ पे कंडीशंस में क्या क्या रहेंगे उसके बारे में बताया गया है, कैनवासिंग्स के बारे में बताया है। और ध्यान से देखिएगा एप्लीकेशन का फॉर्मेट यही है, इसको आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद सारी चीजों को, सारे इंफॉर्मेशन को आपको यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद आप उस एड्रेस पर, ऑफिशियल एड्रेस जो आपको बताया गया है उस एड्रेस पर आप सेंड करेंगे, क्लियर है। तो गाइज ये था Parliament of India का Lok Sabha Secretariat का recruitment notification का अपडेट। बहुत जल्द मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट और नए अपडेट के साथ। बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.